Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके
शेयर कर रही हूँ custard apple basundi. Custard apple या शरीफा एक बहुत ही टेस्टी फ्रूट है जो कि विंटर सीजन में स्पेशली आता है। इसके सीड सेपरेट करना और इसका पल्प निकालना बहुत ही टफ टास्क होता है। तो आज हमारे पास इस टास्क को कंप्लीट करने के लिए है बल्जानो ब्रांड का yoga blender, जिसकी हेल्प से हम बहुत ही अच्छे से पल्प निकाल सकते हैं और अपनी ये डिलीशियस सी basundi बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से बनती है custard apple basundi. Custard apple basundi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर दूध लिया है। या फुल फैट या फिर टोन मिल्क दोनों तरह का ले सकते हैं, क्योंकि हमें इसे गाढ़ा ही करना है। मैंने ये फुल फैट मिल्क लिया था और इसे मैंने स्लो हीट पर इस तरह से गैस पर रख दिया है। इसे स्लो हीट पर रखें ताकि धीरे धीरे कटता जाए। यहाँ पर जो कस्टर्ड एप्पल हम लें वो बहुत ज़्यादा पका हुआ या गला हुआ नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ही ज़्यादा कच्चा। तो मीडियम जो होता है जिसे आप हाथ से दबा पाएँ उस तरह का हमें लेना है। ये देखिए दूध मैंने रख दिया है। इसको कढ़ने में कम से कम 20 से 25 मिनट लगेंगे। लो फ्लेम पे रखिएगा और बीच बीच में हिलाते रहिएगा। तो इस तरह से इसको मैंने रख दिया है। 15 से 20 मिनट में ये दूध इस तरह से हो गया है। अभी इसको करने में और टाइम है, बट जो हमें कस्टर्ड एप्पल प्रोसेस करना है उसे हम तभी करें जब हमारा दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए। अदरवाइज़ कस्टर्ड एप्पल हल्का सा काला रंग पकड़ लेता है। तो यहाँ पर दूध मेरा ऑलमोस्ट डन है, पाँच मिनट और लगने वाले हैं और पाँच मिनट में ही हम कस्टर्ड एप्पल को भी प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर कस्टर्ड एप्पल का जो पल्प है वो मैं निकालने वाली हूँ बल्जानो ब्रांड के yoga blender में, जिसमें सीड सेपरेशन का एक स्पेशल फीचर है, जिसकी वजह से सीड बहुत ईजीली फ्रूट से सेपरेट हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम कस्टर्ड एप्पल को इक्वल हाफ्स में कट कर लेंगे और उसके बीच में जो दाने होते हैं उनको इस तरह से स्पून की हेल्प से स्कूप कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कच्चा या बहुत ज़्यादा पका हुआ हमें नहीं चाहिए, जिस तरह का ये है इस तरह का। मेरे पास जो कस्टर्ड एप्पल थे उनमें से एक थोड़ा सा कच्चा था तो वो मैंने हटा दिया और लगभग डेढ़ कस्टर्ड एप्पल का ये पल्प मैं यूज़ करूँगी डेढ़ लीटर मिल्क के साथ में। तो इस तरह से काफ़ी अच्छी स्वीटनेस भी उसमें आ जाती है। तो ये पल्प मैंने इकट्ठा कर लिया है। इसके जो छिलके हैं वो मैंने हटा लिए हैं। छिलके इसमें नहीं जाने चाहिए, अदरवाइज़ ये कड़वा हो जाता है। दूध भी हमारा ऑलमोस्ट डन है, तो अभी गैस को हम बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे दूध को थोड़ा सा। ये देखिए पल्प जो हमारे पास है इसको हम ऐड करेंगे ब्लेंडर के जार में और ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें ऐड कर दिया है। कोई भी फ्रूट है उसको ऐसे ही आप ग्राइंड करेंगे तो उससे पल्प प्रॉपरली नहीं निकलेगा, तो इसमें हम थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप जितना ही ये फ्रूट है, एक कप इसमें मैंने मिल्क ऐड किया है। और यहाँ पर इसमें सीड सेपरेशन का प्रोसेस तो होता ही है, साथ ही इसमें साइक्लोनिक वाटरफॉल टेक्नोलॉजी के थ्रू जो पल्प है वो काफ़ी स्मूथ हो जाता है, स्मूथली ग्राइंड हो जाता है, ये आप देख सकते हैं। बल्जानो ब्रांड का yoga blender stone grind technology के साथ में आता है, तो जो उसका ब्लेड है उसके साथ स्टोन ग्राइंड टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, जो कि फ्रूट को कट नहीं करता बल्कि उसको चू करने की तरह प्रोसेस करता है। यानी कि जैसे हम दांतों से जब चू करते हैं उसी तरह से स्मूथ टेक्सचर रहता है किसी भी फ्रूट या जो भी चीज़ हम इसमें कर रहे हैं। जो भी प्योरे आप इसमें कर रहे हैं उसका जब डिज़ायर कंसिस्टेंसी आपको मिल जाए उसके बाद आप स्पीड को हाई रखें और उसके बाद इसमें से प्योरे निकालना शुरू करें। जैसे यहाँ पे ये पल्प निकला है फ्रूट का, तो हाई स्पीड पे मैक्सिमम पल्प आप निकाल पाएंगे। उसके बाद भी अगर इसमें पल्प बचा हुआ है तो अगर आप पानी यूज़ कर रहे हैं तो पानी एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे दूध यूज़ कर रही हूँ तो मैं थोड़ा सा दूध और डालूंगी और फिर इसको एक बार और चला दूंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीड एकदम सेपरेट है और पल्प इसमें काफ़ी हद तक निकल चुका है। दूसरे राउंड में मैं इस तरह से इसको अगेन चला दूंगी और इससे सारा जितना भी पल्प इसमें एक्स्ट्रा होगा वो भी निकल आएगा। इस तरह से लो स्पीड पे ये चलता है तो ऑक्सीडेशन भी काफ़ी कम होता है, जिसकी वजह से फ्रूट में जो भी न्यूट्रिशन होता है उसका लॉस भी कम होता है। yoga blender में आप जो भी पल्प निकाल रहे हैं या स्मूदी बना रहे हैं या सूप के लिए कोई टेक्सचर आपको चाहिए तो उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे basundi के लिए मुझे थिक चाहिए था तो मैंने इस तरह से किया है। अगर आप मिल्क शेक बना रहे हैं तो आप इसको और भी ज़्यादा स्मूथ कर सकते हैं। अभी दूध हमारा हो चुका है बट ये ठंडा नहीं हुआ है। इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसलिए बोल रही हूँ कि जिस तरह का आप मीठा खाते हैं उस तरह से ऐड करें, और साथ ही जो आपने कस्टर्ड एप्पल लिया है वो कितना मीठा है उस पर भी डिपेंड करता है कि आपको कितनी शुगर ऐड करनी है। मैंने एक लेडल भर के इसमें डाली थी। अभी दूध को ठंडा होना है, उसके बाद हम कस्टर्ड एप्पल का पल्प उसमें ऐड करेंगे। उससे पहले मैं आपको इसका क्लीनिंग पार्ट दिखा देती हूँ। आपको लग रहा होगा काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा डिज़ाइन है, इसको क्लीन करना बहुत मुश्किल होगा, बट आप देख सकते हैं बिल्कुल नल के नीचे आपको इस तरह से रखना है इसे, और ये बहुत ही ईजीली क्लीन हो जाता है। इसका जो जार है वो दोनों तरफ से ओपन हो जाता है तो उसको क्लीन करना और भी ईजी हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही ईजीली जस्ट रनिंग वाटर में ही मैंने इसे क्लीन कर लिया है। दूध को ठंडा होने में भी टाइम है तो इसकी गार्निशिंग के लिए हम पिस्ता की कतरन निकाल लेते हैं। तो पिस्ता को या तो आप सोक करके हल्का सा चॉप कर लें या फिर ड्राई भी आप इस तरह से इसकी कतरन निकाल सकते हैं। तो ये कतरन निकल चुकी है। पिस्ता काफ़ी अच्छा लगता है किसी भी डिज़र्ट के ऊपर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध एकदम ठंडा हो चुका है। इसके ऊपर मैं अब डाल रही हूँ जो हमने पल्प बनाया है और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। मेक श्योर कि दूध आपका ठंडा हो, अदरवाइज़ आपका दूध फट जाएगा और फिर वो टेस्ट नहीं आएगा। तो इस तरह से ठंडे दूध में मैंने इसको मिक्स कर दिया है और अब इसको अगेन हम रख देंगे फ्रिज में चिल्ड होने के लिए, तभी इसका परफेक्ट टेक्सचर आता है। अभी आपको थोड़ा सा ये रनी लगेगा बट जब ये सेट हो जाएगा तब काफ़ी थिक हो जाता है और basundi rabdi की तरह लच्छेदार नहीं होता है बल्कि एक थिक टेक्सचर वाला होता है। इसके ऊपर मैंने ऐड कर दिए हैं ये पिस्ता की कतरन।
ये देखिए काफ़ी डिलीशियस ये अभी देखने में लग रहा है, बट जब ये चिल्ड हो जाएगा आप उसको सर्व करेंगे तो इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। वैसे तो Custard Apple Basundi इस टाइम बनकर रेडी है, बट इसको हम अभी एक से डेढ़ घंटे के लिए रखेंगे फ्रिज में ताकि ये अच्छे से चिल्ड हो जाए, सेट हो जाए, जो टेस्ट है फ्लेवर है वो सारे इकसार हो जाएं। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, लगभग एक घंटा हो चुका है और आप basundi का टेक्सचर देख सकते हैं कितना यह अमेजिंग ये लग रहा है। और इसमें कोई भी ग्रेन नहीं है जिसकी वजह से इसमें टेक्सचर आए, जिस फ्रूट की वजह से ही इसमें ये टेक्सचर आता है। और टेस्ट तो काफ़ी अच्छा है ही, फ्रूटी फ्लेवर का है। अगर आपको कस्टर्ड एप्पल का फ्लेवर पसंद है तो आपको ये basundi बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और yoga blender की वजह से तो हमारा प्रॉब्लम काफ़ी सॉल्व हो गया है, क्योंकि इसका सीड सेपरेशन बहुत ही ईजी हो जाता है और इसके बाद इसको बनाना तो काफ़ी ईजी है ही। तो आपने रेसिपी देखी तो आप इस रेसिपी को ज़रूर एक ट्राई दें। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आप ट्राई करते हैं तो मेरे साथ फीडबैक ज़रूर शेयर करें। yoga blender का यूज़ करते हुए मैंने आपके साथ एक रेसिपी और शेयर की है जो कि ग्रेप फ्रूट पंच की थी, वो भी काफ़ी अच्छी बनती है, तो आप ज़रूर उसको एक ट्राई दें। और अगर प्रोडक्ट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन आपको लेनी है तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें, सारी डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगी। नेक्स्ट रेसिपी आप लोग गाजर के जूस की कर रहे थे, वो मैं जल्दी ही आपके साथ शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.